सियासत के लिए मजभब के अस्तमाल की कई खबरे इन दुनों सुख्यों में हैं क्योंकि नेताओं का मिजाज मजभवी हो गया है और मजभवी किरदारों का मन राजनिती के रंग में रंग गया है और इसकी बड़ी मिसाल उत्तर प्रदेश में देखने को मिल रही है उत्तर प्रदेश में एतियाद मिल्लत कॉंसिल के चीफ मौलाना तौकीर रजा 15 मार्च से तिरंगा यात्रा निकालने वाले है कहते हैं कि देश बचाने के लिए यात्रा निकाल रहे है लेकिन उन्होंने असली आपत्ती बागेश्वर दाम वाले धिरेंद्र शास्त्री के एलान पर है उसी के विरोध में मौलाना तौकीर दूर दिल्ली तक पैदल जाने का एलान कर बैठे हाला कि यूपी में भड़काओ भाशन के लिए मौलाना पर केस दर्ज हो चुका है बागेश्वर धाम के महान धिरेंद्र शास्त्री के हिंदू राष्ट्रवाले संकल्प और बयान को लेकर मौलाना तौकीर रजा जैसे लोग खड़े हो रहे हैं और दोनों ही तरफ से ऐसी ताकते एक दूसरे के सियासी कंधे को धंदे को एक तरीके से कहिए तो बढ़ाने के सहयोग भी करते है बागेश्व धाम के महन्त धिरेंद्र शास्त्री ने ऐसा ही एक और बयान दिया है अब धिरेंद्र शास्त्री ने कहा है कि हिंदूओं को भी कम से कम 3 से 4 बच्चे पैदा करने चाहिए जिसमें 2 बच्चों को राम की भकती के लिए चुन लेना चाहिए यह और क्या का उन्होंने सुनिये सरा तो मजब के नाम पर एक हलिस चुनिंदा सियासत राजस्थान से लेकर बिहार तक भी करने की कोशिश की जा रही है असदिक दिन ओवैसी हरियाना में मारेगे राजस्थान के दो भायू जुनेत और नासर के मुद्दे को लगातार उठा रहे हैं पहले बीजेपी सरकार पर सवाल उठा रहे थे वो वैसे अब राजस्थान सरकार पर कम मुआबज़ा देने का आरोप लगा रहे हैं हरियाना में जिन्दा जलाकर मारे गए राजस्थान के दो भायू जुनेत और नासर के असली हत्यारों तक पुलिस अभी तक नहीं पहुँच पाई हत्या का मुख्यारोपी गोर अक्षक दल का नेता है जिसके समर्थन में हरियाना में आए दिन पंचायत और महा पंचायते हो रही है हरियाना के जिन्द में ऐसी एक और महा पंचायत पिछले दिनों हुई जिसमें नासर और जुनेद हत्याकान की चांच सीबियाई से कराने की मांग वाले प्रस्ताव पास किये गए उधर जुनेद और नासर की हत्या के बाद दो दो सरकारों और उनकी पुलिस की नाकामी पर उठ रहसावालों की धार अब सियासत की और मुड़ गई है M.I.M. के निता अस्दुदीन वैसी ने राजस्तान सरकार पर जुनेद और नासर के घरवालों के साथ भेदभाव का अरोप लगाया है जब पनियालाल की हत्या होई जुनेद ने किया वो टर्रिस्ट हैं आप वहाँब पचास लाग एक नोकरी देते हैं जुनेद नसीर कुमारा वो भी तो टर्रिस्ट हैं उनको आप सिर्फ तीन गवर्मेंट स्कीम में 15 लाग सरकार देती है तो नोकरी नहीं देती है तो इनसान तो इनसान है ना भई कि ओवैसी राजस्थान में आने वाला विधान सवा चुनाव लड़ना चाहते हैं और इसके लिए ओवैसी ने राज्य में सर्वे कराने का भी अलान किया है जिसमें ओवैसी राजस्थान में मुसल्मानों के सामाजिक, शैक्षणिक, आर्थिक और स्वास्ते जैसे मुद्दों पर सर्वे कराने का दावा कर रहे हैं ओवैसी के सर्वे की ये रिपोर्ट 25 से 26 मार्च तक आने वाली है दरसल ओवैसी का सेलेक्टिव सेक्लिरिसम चुनावी सीजन में ज्यादा प्रभावी तोर पर काम करने लगता है जहाँ जहाँ चुनाव में ओवैसी को अपनी मौजूदगी दिखानी होती है वहाँ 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 वो मुसल्मानों का मद्दा उठाने लगते हैं खास कर इतने बड़े हिंदुस्तान में ओवैसी चुन चुन कर खास जगों पर सेक्लिर मोर्चा खोल बैठते हैं ओवैसी ऐसा ही एक आयोजन अब बिहार में भी करने वाले हैं 18 और 19 मार्च को बिहार के सीमांचल इलाके में ओवैसी अधिकार पद्यात्रा करने वाले हैं सेक्लिरिजम के लिए चुनावी जंग लड़ने का दावा करने वाले ओवैसी हलाकि अब इसमें भी मुसल्मानों का मुद्दा उठाने लगे हैं और मुसल्मानों को सेक्लिरिजम का कुली बता रहे हैं आज तक ब्यूरो